non-strictly determined 2x2 games तो non-strictly determined game से क्या मुराद है जिसका कोई भी saddle point ना हो saddle point क्या होता है ये समझने के लिए हम एक 2x2 matrix लेते हैं 1, 2, 3, 2 ये हमाई सामने एक 2x2 matrix हैं तो saddle point find करने के लिए हम क्या करते हैं पहले rows का क्या करते हैं maximum find करते हैं जैसे इस first row में maximum value है 2 इसी तरह second row में maximum value है 3 फिर in maximum का minimum find करते हैं जो की है 2 column wise चलते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं minimum value देखते हैं यहाँ पर minimum value है 1 और यहाँ पर है 2 और in minimum value का maximum find करते हैं जो की इस case में है 2 तो जो दोनों में same point आता है इस तरह find करने के बाद इस point को कहा जाता है saddle point जो एक जैसे हूं बिलकुल same हो इसको कहा जाता है saddle point और अगर कोई दिये दोनों values different आएं same ना आएं तो इसका मतलब हम कहते हैं कि इसमें कोई भी saddle point नहीं है आज हम ऐसे games के बारे में बात करेंगे जिसमें कोई भी saddle point नहीं होगा for example हम यह इस matrix के example लेते हैं यह एक 2 by 2 matrix है और अगर इसको चेक करें तो इसमें कोई भी saddle point नहीं है क्योंकि अगर हम इस row का maximum लें 4 और इसमें से maximum 6 और इनका minimum ले लें तो 4 आएगा इसी तरह यहां पर minimum है minus 3, यहां minus 2, minimum का maximum minus 2 आएगा यह दोनों equal नहीं है, इसका मतलब कोई भी saddle point इस case में नहीं है तो इसको हम solve करेंगे आज एक नहीं तरीके से हम suppose करते हैं कि row wise है player x और column wise है player y और player x की strategy a है minus 3 4 और strategy b है 6 minus 2 जबकि player y की strategy a है, sorry इसको c नाम दे देते हैं, different हो जाएगा first column और इसकी strategy d है second column जैसे कि हम जानते हैं कि पहली चाल या पहला game start हमेशा player x करता है और x के reaction में player y जो है वो अपनी strategy choose करता है इसलिए इसको pay off matrix कहा जाता है क्योंकि हर strategy के against किसी ना किसी को कोई lose या win करना पड़ेगा तो इसलिए इसको pay off matrix कहा जाता है इसलिए हम कोशिश करेंगे optimum strategy find करने की जो कि दोनों के लिए satisfactory हो player x के लिए और player y के लिए भी अब क्योंकि इसमें कोई भी saddle point नहीं है इसलिए strategies जो है वो player x mix करके choose करेगा कभी strategy a choose करेगा तो कभी strategy b choose करेगा तो हमने देखना है कि कौन से strategy choose करने में उसको ज्यादा फाइदा है हम देखना चाहते हैं कि strategy a choose करने की क्या probability है तो for example हम कहते हैं if player x choose strategy a with probability p हमें fix probability नहीं पता तो हम suppose करते हैं कि probability of choosing strategy a is p तो इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब यह है कि probability of choosing strategy b is 1-p क्यूंकि दोनों probabilities का sum किसके equal आता है 1 के equal आता है अब जब player x जो है वो अगर यहाँ पर हम देख रहें strategy a का तो अगर player x strategy a choose करता है यानि वो कहता है कि मैं first row को choose करता हूं तो उसके against जो player y है उसके पास दो options है या तो वो first column यानि strategy c choose करे या वो strategy d choose करे तो पहले हम suppose करते हैं कि अगर player y strategy c choose करे तो इसका मतलब player x की expected value या expected gain क्या होगा हम player a की expectation find करेंगे तो इसके लिए formula क्या होगा expectation इसकी equal होगी probability of choosing strategy a strategy a को choose करने की क्या probability है p है और b को choose करने की 1-p है तो क्यूंकि player x जो है वो row one choose कर रहा है इसलिए यहां पे एक row matrix आजाएगा और क्यूंकि player y जो है वो सिर्फ column one को choose कर रहा है इसलिए यहां पे हम column matrix लिख देंगे minus 3, 6 यह आपको मैं समझाने के लिए लिख रही हूँ आप direct ही ऐसे कर सकते हैं कि यहां पे जो first element है minus 3 इसको p से multiply करें plus जो next element है क्यूंकि वो column one choose कर रहा है तो next element को आप multiply कर दें one minus p से आप इस तरह direct भी कर सकते हैं यहां एक step इसलिए मैंने किया था कि आपको बहतर समझ आ जाए तो यहां से p into minus 3 आ जाएगा minus 3p plus 1 minus p into 6 यह आ जाएगा इसको अगर आप simplify करते हैं तो यह आ जाएगा 6 minus 9p तो यह expected value है किसकी player x की अगर वो strategy a चूज करें और y strategy c चूज करें अब हम देखते हैं कि अगर player y जो है वो strategy c की जगा strategy d चूज करता है तो फिर क्या probability होगी अगर वो strategy d चूज करेगा तो इसी तरह से p multiply होगा second column से p 1 minus p तो यह आ जाएगा 4p plus 1 minus 2 into minus 1 minus p into minus 2 यहां पर मैं लिख देती हूँ इसके expectation होगी e is equal to 4p plus minus 2 into 1 minus p यह किस case में होगा अगर player y जो वो strategy d चूज करता है इसको simplify करेंगे तो यह आ जाएगा 6p minus 2 यह expected value है अब अगर हम इसको equation number 1 और इसको equation number 2 नाम दे दें तो इन दोनों को graphically solve करें तो हमारे पास इस तरह का graph आ जाएगा यह इनका point of intersection होगा जो कि अगर हम इसमें find करें तो p की value यहां पर आ जाएगी p is equal to 8 over 15 और e की value आ जाएगी e is equal to 6 over 5 यानि कि यह जो point of intersection है यह आ जाएगा 8 over 15 और e की value आ जाएगी और 6 over 5 तो यह probability हमने find की है x के strategy a और b को choose करने के कि अगर x strategy a जो है वो probability p के साथ और strategy b जो है वो probability 1 minus b के साथ चूज करें तब उसके expected value क्या होगी तो हम यहां पर लिखेंगे optimum strategy for x optimum strategy for x क्या होगा probability matrix होगा जो की है p और 1 minus b यानि कि यह हमें बताएगा कि किस probability के तहद strategy a चूज करें और किस probability के तहद strategy b चूज करें तो p की value हमारे पास है 8 over 15 तो 1 minus b किसकी equal होगा 1 minus 8 over 15 करेंगे तो यह आ जाएगा 7 over 15 इसका मतलब optimum strategy for player x क्या है 8 over 15 7 over 15 अब सेम इसी तरह से हम player y के लिए भी देखेंगे तो player y के लिए हम suppose करते हैं कि वो strategy c को choose करने की probability of strategy c उसकी है for example q और probability of choosing strategy d is क्या जाएगा 1 minus q क्योंकि अब हमने optimum strategy for player y भी देखना है कि in case player x अगर row 1 चूज करें तो player y को कौन से strategy c या d में से कौन से चूज करना चाहिए और अगर row 2 चूज करें तो फिर इसको कौन सा करना चाहिए यहां पर matrix सामने रख लेते हैं ताकि हमारे लिए असानी हो जाए तो पहले हम देखेंगे कि अगर player x strategy a चूज करें तो फिर क्या होगा तो फिर हम क्या करेंगे strategy a ये है ये strategy b है इस case में हम क्या करेंगे क्यूंकि अगर वो a choose करेंगा तो इसके साथ हम probabilities को multiply कर देंगे तो ये बन जाएगा इसकी expected values in this case e equal आएगा minus 3 into q plus 4 into 1 minus q इसको जब simplify करेंगे तो e equal आएगा 4 minus 7 q next हम देखेंगे कि अगर player x strategy a की जगा b choose करें फिर क्या होगा हमें इनको b से multiply करना होगा in that case expected value e equal आएगा 6 into q minus 2 into 1 minus q इसको simplify करें expected value equal आजाएगा 8 q minus 2 के इसको चाहें तो आप graphically represent करके देख सकते हैं लेकिन यहां पर मैं direct इनको simultaneously solve करके values find out कर रही हूँ इसको equation number 3 और इसको equation number 4 का नाम दे दिया इनको simultaneously solve करते हैं तो जब इनको solve करेंगे तो q की value आजाएगी 6 over 15 और e equal आएगा जो की expected value है वो equal आजाएगा 6 over 5 के 6 over 5 तो यहां हम लिखेंगे optimum strategy for y y के लिए optimum strategy क्या होगा इसका हम यहां पर probabilities का matrix बनाएंगे q और 1 minus q q है हमारे पास 6 over 15 तो 1 minus q किसकी equal होगा 9 over 15 के और इनको sum करेंगे तो यह आपने notice करना है कि इनको sum करेंगे तो यह हमेशा 1 के equal आएगा यहां पर एक और चीज़ भी देख लें दोनों केस में exactly same है यहां पर भी 6 over 5 है और यहां पर भी 6 over 5 है हर दफा यह same हो वो ज़रूरी नहीं है यहां पर optimum strategy का जो matrix है मैंने row के form में लिखा है better understanding के लिए आप चाहें तो column के form में भी लिख सकते हैं क्यूंकि y जो player है वो column wise है उसने column wise strategy play करने as a column matrix तो हर दफा इस तरह equation बना के solve करने की बजाए इसका एक general formula easy way ढून लिया है तो उस general formula की मदद से हम direct ही optimum strategy किसी भी player का find कर सकते हैं तो पहले हम देखते हैं for row player जिसको इस case में हमने नाम दिया हुआ है X उसके optimum strategy इसके probability को हमने कहा था P1 और P2 P2 किसके equal था 1-PK और P1 को हमने P कह दिया था अगर in general हमारे पास कोई भी matrix हो ये हमारे पास एक payoff matrix हो और player X के लिए जो probability matrix है for example जो row matrix है वो है P1 और P2 P2 हमेशा 1-P हमने इक और रखा है 1-P1 के इस case में P1 की क्या value होगी P1 equal होगा D-C over A plus D minus B minus C यानि कि इस formula के अंदर value पुट करेंगे तो हमारे पास P1 की value आ जाएगी और इसी तरह से P2 find करेंगे P2 कैसे find करेंगे यह जो भी value आएगा उसको 1 में से minus करेंगे यानि की column player तो उसके लिए optimum strategy कैसे देखेंगे इसके पास जो column vector होगा vector of probabilities या जिसको हम matrix भी कहते हैं वो है Q1 और Q2 और Q2 अगें किसके इक्वल होगा 1 माइनस Q1 के हैं इसके लिए formula है Q1 is equal to D minus B over A plus D minus B minus C इसी तरह से Q2 equal होगा A minus C over A plus D minus B minus C के हैं इस formula में अगर देखें तो सब के denominator exactly same है इसके बाद last में जो value of game find करते हैं उसका formula है value of game अगर हम इसको V कहते हैं तो V equal होगा A D minus B C over A plus D minus B minus C numerator क्या होगा उस 2 by 2 मेर्चिक्स का determinant होगा जबकि denominator इनके जैसे same होगा तो यह क्या देगा हमें value of the game देगा अगर हम इसी मेर्चिक्स को सामने रखते हुए इसकी value of game फाइंड करना चाहें जिसकी हमने पहले उपर value find key V है और value क्या है 6 over 5 expected value तो यहां पर देखते हैं कि इस formula के तहरत हमारे पास V किसकी equal आता है A, D यह A, B यह A है यह B है यह C और यह D है तो A, D क्या आएगा 3, 2, 0, 6 minus B, C क्या आएगा 24 over A plus D A है minus 3 और plus D आएगा minus 2 minus B जो कि है 4 और minus C जो कि है 6 6 minus 24 क्या आएगा minus 18 आजाएगा और denominator में इसको solve करें तो यह आजाएगा minus 15 और इनको अगर आपस में solve करें minus minus से cancel हो जाएगा 3, 5, 0, 15 और 3, 6, 0, 18 तो यह आगया 6 over 5 एग्जेक्टली वही value है जो हमने उपर find किया था इस तरह से हम क्या कर सकते हैं इन फॉर्मूलास की मदद से किसी भी 2x2 मैट्रिक्स की हम क्या करेंगे optimum strategy फाइन कर सकते हैं और value of the game भी फाइन कर सकते हैं आज की वीडियो में हमने सिखा non strictly determined 2x2 games को कैसे solve करते हैं कर अज की हम लीडियो में क्या कर दो कर दो झाल झाल